हेलो दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं 2023 इस साल की पहली रिलीज हुई एक हॉरर मिस्ट्री थ्रिलर मूवी को, जिसका नाम है द आई. एक घर के अंदर रखी एंटी क्लॉक में जब भी रात के ग्यारह बजकर पाँच मिनट बजते हैं, तब कुछ अजीब घटना घटती है। ये सिलसिला तब से शुरू हुआ था जब एक रोज इस घर का मालिक कार एक्सीडेंट में मर गया था। क्या है इस घड़ी और घट रही उन घटनाओं के बीच का कनेक्शन, ये जानने के लिए चलिए अब बढ़ते हैं आगे। फिल्म के स्टार्टिंग सीन में हम देखते हैं कि एक रोड पर एक्सीडेंट हो चुका था, जहां एक लड़की बेहोश पड़ी थी। उसके पास ही एक फोन और एक टेडी पड़ा था। उस फोन पर कोई छोटी बच्ची सामने से क्या हुआ है ये पूछ रही होती है। दूसरी ओर एक गोडाउन में रखे एंटी क्लॉक का ठीक ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर अलार्म बजता है, जिसे वहां का गार्ड कैसे तो भी बंद कर देता है और बोलता है, ये क्या रोज की परेशानी है। यही ये सीन कट हो जाता है, जिसके बाद कहानी सीधे तीन साल आगे बढ़ती है। यहाँ हमें इस फिल्म के मेन कैरेक्टर युवान और दीक्षा शादी के बाद एक पुराने घर में काफी मजे से रहते हुए दिखते हैं। दीक्षा एक एक्सीडेंट के बाद लगे सदमे से बोल नहीं पाती थी और हाउसवाइफ थी। वही युवान एक आईटी प्रोफेशनल था। दीक्षा के अंकल सोनू, इन्होंने इन दोनों की शादी करवाई थी और वो उन्हें यहाँ कुछ दिन बिताने ले आए थे। ये पुराना घर दीक्षा के घर वालों का ही था। दीक्षा का अब कोई नहीं था, जिस वजह से अब ये उसे मिला था। युवान का दोस्त अभी अपने यार की शादी हो जाने पर उसके घर एक एंटीक बेड और एंटीक बड़ी वॉच ऑनलाइन ऑर्डर करके भेज देता है। ये दोनों गिफ्ट्स देखकर नया कपल काफी खुश और एक्साइट हो जाता है। अगले दिन युवान अपने ऑफिस ज्वाइन हो जाता है। वो यूके प्रोजेक्ट पर काम करता था, जिस वजह से वो आफ्टरनून में ऑफिस जाकर लेट नाइट लौटता था। उस रात ठीक ग्यारह बजकर पाँच मिनट हो जाने पर उसके घर के लाइट्स ब्लिंक होने लगते हैं। तभी दीक्षा हॉल में आ जाती है। वहां उसे घड़ी में कुछ लाइट्स ब्लिंक होती दिखती है। साथ ही एक अलार्म भी ऑन हो जाता है जो पाँच मिनट तक बजता ही रहता था। जब दीक्षा उस क्लॉक के अंदर झांकती है तब उसे एक फैमिली फोटो उसमें दिखता है। इसी बीच अपने पीछे एक औरत का साया वो देखती है, जिसके नाखून बड़े होते हैं और बाल भी बिखरे हुए होते हैं। ये देखकर वो बेहोश हो जाती है। युवान के घर लौटने पर वो दीक्षा को उठाकर रूम में लाकर होश में लाता है। दीक्षा काफी डरी हुई थी और वो अपने पीछे ही देख रही थी। अगले दिन युवान ऑफिस से ऑफ ले लेता है और घर पर ही वक्त गुजारता है। रात में जब ठीक समय पर वो अलार्म बजने लगता है तब दीक्षा काफी डिस्टर्ब हो जाती है। युवान को समझ नहीं आता वो घड़ी के तरफ ध्यान दे या दीक्षा की तरफ। तभी घर के लाइट्स भी ब्लिंक हो रहे होते हैं और एक औरत के चलने की आवाज भी उसे सुनाई देती है। पाँच मिनट बाद सब कुछ नॉर्मल सा हो जाता है। अगले दिन जब दीक्षा बाथरूम में नहाने गई होती है तब उसे वहां आईने पर वाई इस साइन नजर आती है और तभी उसे पीछे कोई होने जैसा लगता है। इससे वो डर कर बाहर भाग जाती है।
तब युवान उसे संभाल लेता है। तभी डरी दीक्षा उसे कुछ बताने की कोशिश भी कर रही होती है। फिर युवान अपने दोस्त अभी को कॉल कर तुमने वो क्लॉक कहाँ से ऑर्डर किया इस बारे में पूछता है। तब उसे ऑनलाइन साइट के डिटेल्स दे देता है। युवान कंपनी को मेल कर प्रोडक्ट को रिपेयर करने की रिक्वेस्ट डालता है। अगले दिन उसे ऑफिस जाना ही पड़ता है, मगर वो वहाँ की गार्डनर लेडी को दीक्षा का ध्यान देने बोलता है। दीक्षा वो पूरा दिन रिलैक्स मूड में बिताती है, मगर 11 बजने पर उसे अलार्म सुनकर वही तकलीफ होने लगती है। जब वो युवान को मैसेज करने जाती है तब उसके मोबाइल पे सिर्फ वाई ही टाइप होते हुए देखती है। गार्डनर लेडी भी बीच में से ही कहीं गायब हो जाती है और सब शांत होने पर वो लौट कर दीक्षा को दवाई देकर सुला देती है। सपने में दीक्षा को दिखता है कि एक काले कपड़े पहनी औरत उसका हाथ पकड़कर उसे धुएं में कहीं ले जा रही है। एक मोड़ पर उसे आरटीओ का वाई साइन पड़ा दिखता है, जहां आकर वो औरत दीक्षा को मारने की कोशिश करने लगती है। इसी बात से वो नींद में ही डर रही होती है। ये बात युवान घर आने पर देखता है, जो देखकर उसे टेंशन हो जाती है। जब वो उनके डॉक्टर को इस बारे में बताता है कि दीक्षा डर रही है और उसे पैनिक अटैक फिर से आ रहे हैं, तब वो उसे बोलते हैं कि उसका ख्याल रखो, ऐसा बार बार होना अच्छा नहीं है, शायद इस वजह से वो पैरालाइज भी हो सकती है। अगले वीकेंड पर दीक्षा के अंकल उनके घर आते हैं और वो उन दोनों को बताते हैं कि गांव के जमीन को दीक्षा के नाम पे करने के लिए तुम्हें वहाँ दो दिन आना होगा, जिस पर युवान अभी दीक्षा थोड़ी स्ट्रेस है, हम अगले महीने आएंगे ऐसा उन्हें बताते हैं। उस दिन अंकल अपने भांजे के जीत पर वही रुक जाते हैं। रात में ठीक ग्यारह बजकर पाँच मिनट हो जाने पर वो घड़ी बजने और चमकने लगती है। तभी घर के लाइट्स भी ब्लिंक होने लगते हैं। उसी बीच दीक्षा के रूम से उसके चिल्लाने की आवाज आने लगती है। ये सब देख अंकल अपने रूम से निकलकर दीक्षा के रूम के तरफ चले जाते हैं। रास्ते में रखे उस घड़ी को वो जब देख रहे होते हैं तब उन्हें वहां से कोई औरत के गुजरने जैसा महसूस होता है। वो जब उस दिशा में जाते हैं तब उन्हें वहां एक काले कपड़े और लंबे नाखूनों और बालों वाली औरत दिखती है, जिसे देखकर वो बेहोश हो जाते हैं और तभी उन्हें वहां से कोई खींचकर उनके रूम में ले जाता है। अगली सुबह युवान जब अंकल को रूम में उठाने जाता है तब वो उसे डरी हुई हालत में दिखते हैं। फिर वो युवान को पिछली रात को सब बातें बताते हैं। युवान भी तभी उन्हें दीक्षा के हालत के बारे में बताता है। अंकल उसे बताते हैं कि तुम हो सके उतना जल्दी इस घर को छोड़ दो, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। मगर युवान इन सब बातों को नहीं मानता था। वो अंकल के सजेशन को सीरियसली नहीं लेता। कुछ दिनों बाद जब अभी उनके घर आता है तो वो रात में अलार्म बजने पर जब दीक्षा की हालत देखता है तब वो डर जाता है। अगली सुबह वो युवान को बोलता है ये नॉर्मल नहीं है। तब युवान भी उसे अंकल ने बताई हुई बात बताता है। तब अभी उसे पूछता है क्या तुमने प्रोडक्ट की कंप्लेंट की। युवान उसे मेल का रिप्लाई दिखाता है जिसमें कंपनी ने बताया था कि इस प्रोडक्ट की कोई वारंटी नहीं है। तब अभी उसे बताता है देख तू इस बात को हल्के में मत ले, शायद तेरे घर में कोई आत्मा हो। तो अंकल ने बताया वैसे उस जगह को छोड़ दे, मगर युवान इस बात पर एग्री नहीं करता। तब अभी उसे बताता है कि फिर दीक्षा को फेमस साइकेट्रिस्ट नंदन इनको दिखा, कहीं उसे फिर से पहले जैसे पैनिक अटैक ना आए। फिर हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि दीक्षा और युवान बचपन में एक ऑर्फन होम में साथ बड़े हुए हैं। दीक्षा के पेरेंट्स ने कुछ पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से उसे वहां 10 साल तक रखा था। एक रोज वो वहां आकर उसे फिर से घर ले जा रहे होते हैं। तब जब वो जाने के लिए राजी नहीं थी तब युवान ने ही उसे अपने घर लौटने के लिए मनाया था। दीक्षा 18 साल होने पर वो सब युवान से मिलने उसी ऑर्फन होम आ रहे थे। तब रास्ते में हुए एक कार एक्सीडेंट के दौरान दीक्षा के मॉम एंड डैड मर जाते हैं और वो बच जाती है। ये वही सीन था जो हमें कहानी के शुरुआत में दिखाया गया था। इसके बाद दीक्षा को काफी सदमा लगा था, उसे पैनिक अटैक भी आते थे, मगर डॉक्टर के ट्रीटमेंट और युवान के केयर की वजह से वो ठीक हो गई थी। इसके बाद दीक्षा के अंकल उन दोनों की शादी कर उन्हें इस घर में रहने भेजते हैं। अब युवान घर आकर दीक्षा के लिए अभी ने सजेस्ट किए उन फेमस साइकेट्रिस्ट को कॉल कर सब बातें बताता है। फिर वो एक रोज उनके घर आ जाते हैं। तब उन्हें वहां का सिक्योरिटी गार्ड गेट पर ही बताता है कि डॉक्टर साहब आप इन सब मामलों में मत पड़िए, इस घर में भूत का साया है। डॉक्टर उसकी बातों को इग्नोर कर दीक्षा को चेक करते हैं और समझ जाते हैं कि उसे कोई चीज पुरानी याद दिला रही है, जिस वजह से वो डिस्टर्ब हो रही है। उस रात दीक्षा को क्या होता है ये जानने वही रुक जाते हैं। हमेशा की तरह अलार्म बजते ही दीक्षा की हालत वो देखते हैं, तभी वो वहाँ लाइट्स ब्लिंक हो रही है और 5 मिनट बाद सब कुछ नॉर्मल हो रहा है, ये बात नोटिस करते हैं। फिर वो युवान से एक्सीडेंट के बाद क्या हुआ था ये पूछते हैं। तब युवान उन्हें बताता है कि लकीली तब मैं वहीं से आ रहा था, मैं दीक्षा को वहां से घायल हालत में हॉस्पिटल लेकर गया था और उसकी लंबी ट्रीटमेंट के बाद वो ठीक हो गई और हमने शादी कर ली। फिर वो लोग उस घड़ी की इंक्वायरी करने उस ऑफिस में चले जाते हैं। उस ऑफिस में जाकर उन्हें पता चलता है कि वो क्लॉक वहां भी हर रात बजती थी, जिस वजह से वहां का वॉचमैन परेशान हो गया था। वो घड़ी उन्हें किसी कपल और एक छोटी बच्ची के फोटो के साथ किसी ने बेची थी, ये भी वो बताते हैं। वो फोटो देखने पर युवान को एक बात याद आती है जिसे वो डॉक्टर नंदन को बताता है। जिस वक्त दीक्षा के कार का एक्सीडेंट हुआ था वो एक वाई रोड पॉइंट था। वहाँ एक लेडी भी घायल हालत में पड़ी थी जो यही फोटो वाली औरत है। वो जिंदा थी, मगर मैंने उस पर ध्यान न देते हुए सिर्फ दीक्षा को वहां से हॉस्पिटल ले गया। शायद अब उसकी आत्मा ही दीक्षा को टॉर्चर कर रही है। ये सुनकर डॉक्टर एक और मुद्दा रेज करते हैं कि हर रात अलार्म बजने पर उस गोडाउन में कभी लाइट ब्लिंक नहीं होती थी जो तुम्हारे ही घर में होती है। फिर वो युवान को तुम्हारे घर में किसी को बिना बताए सीसीटीवी इंस्टॉल करवा दो ऐसा बोलते हैं।
सीसीटीवी को मॉनिटर करो, समझ जाते हैं कि पूरा समय घर नॉर्मल होता है। सिर्फ रात के ग्यारह बजकर पाँच मिनट से लेकर ग्यारह बजकर दस मिनट इसी टाइम में गड़बड़ होती है। अगले दिन भी इसी समय के फुटेज को देखने पर उन्हें एक काले कपड़े पहने औरत उस घड़ी के पास आती दिखती है। फिर वो अचानक से गायब भी हो जाती है। इस घटना की गुत्थी सुलझाने और युवान के घर दोपहर चले जाते हैं और उस घड़ी को ठीक से देखते हैं, फिर वहां कुछ करते हैं और निकल जाते हैं। उसी रात वो वहां अचानक जाकर वहां रुक जाते हैं। सीसीटीवी में हम देखते हैं कि अलार्म बजने के वक्त डॉक्टर उस हॉल में एक जगह छुप कर बैठते हैं और वो दीक्षा के रूम में बिल्कुल भी नहीं जाते। फिर वो युवान और अभी को बताते हैं कि तुम्हारे घर में कोई भूत नहीं है और दीक्षा को पैनिक अटैक डर की वजह से आ रहे हैं। फिर वो बताते हैं कि तुम्हारी गार्डनर सुशीला, इसकी बेटी विद्या ही वो औरत थी जो तुम्हें एक्सीडेंट वाली जगह दिखी। दरअसल वो लोग उस दिन अपनी बेटी सोनू को हॉस्टल छोड़कर लौट आ रहे थे। वाई पॉइंट पर गलती से उनकी बाइक और दीक्षा के कार का एक्सीडेंट हो गया, जिसमें दीक्षा के पेरेंट्स और विद्या के पति की मौत हो गई, मगर दीक्षा और विद्या बच गए। तुम दीक्षा को उठाकर ले गए, मगर गांव वालों ने विद्या को बचा लिया। फिर वो अपने माँ सुशीला के पास गई। उस सदमे की वजह से वो पागल हो चुकी थी। वो घड़ी उसने अपने बेटी सोनू के बर्थडे के लिए बनवाई थी, जिसमें उन सब के फोटोज थे और रात के अलार्म बजने पर उन्हें वो सोनू ही देखे ये चाहते थे। इस एक्सीडेंट के बाद सुशीला ने वहां का सारा सामान बेच दिया, मगर एक घड़ी अभी के ऑर्डर करने पर तुम्हारे घर आ गई थी। इसके अंदर के फोटोज देखने पर दीक्षा को उस घटना में पड़ी विद्या दिखी और इस बात से वो डर गई। सुशीला ने इसी बंगले के आउट हाउस में अपनी पागल बन चुकी बेटी विद्या को छुपाया था। इस घड़ी का अलार्म सुनकर वो यहाँ आया करती थी। वो किसी को न दिखे इसलिए यहाँ का वॉचमैन उन पांच मिनटों में लाइट्स को बंद चालू करता था। इसी बीच सुशीला उसे वापस आउट हाउस ले जाती थी। कल ही विद्या की मौत हो गई, इसलिए आज वो घर में अलार्म बजने पर नहीं आई। तुम्हारे अंकल, दोस्त अभी और दीक्षा ने भी विद्या को ही देखा और उसे आत्मा समझने लगे। ये सब और दीक्षा को भी समझाते हैं। फिर दीक्षा कुछ वक्त बाद सोनू को भी गोद ले लेती है ताकि विद्या के आत्मा को शांति मिल सके। एक रोज डॉक्टर नंदन जब वहाँ के सीसीटीवी फुटेज अपने लैपटॉप से डिलीट कर रहे होते हैं, तब उन्हें दिखता है कि घड़ी में अलार्म बजने पर सोनू उसमें आकर वो तस्वीरें देखकर किसी के संग बातें कर रही है और तभी वहां से उन्हें कोई परछाई जाते दिखती है। वो फुटेज तो तब का था जब विद्या गुजर गई थी। फिर ये क्या होगा ये वो सोचने लगते हैं। तभी इस घर में हमें दिखता है कि सोनू किसी परछाई को बाय कर रही होती है और इसी सीन के साथ टू बी कंटिन्यू ऐसे मैसेज संग एक कहानी खत्म हो जाती है। इसका मतलब इस फिल्म का सीक्वल आने वाला है, जिसमें क्या दिखाया जाएगा ये देखने हम सब इंटरेस्टेड जरूर होंगे। अगर आपको मेरे एक्सप्लेन करने का अंदाज पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, साथ ही comment कर मुझे फीडबैक जरूर दे। आप सभी हमेशा खुश रहे और हंसते रहिए, इसी दुआ के साथ आपसे लेती हूँ विदा। Good bye.